दोस्तों नमस्कार मैं मुकेश कमार आज मैं आप सब को बताऊंगा कि किराना मार्ट में कैसे हम अपनी आईडी को ओपेन कर सकते हैं और कैसे जो है हम यहाँ पे वर्क कर सकते हैं कैसे डारेक्ट की टीम देख सकते हैं कैसे जो है इनकम अपनी चेक कर सकते हैं कैसे जो है हम कि दिखावंगा तो आप लोग बने रहे हैं हमारे साथ देखिए पूरा वीडियो के हो सकता है वीडियो थोड़ी लंभी हो लिकिन जानकारी आपको पूरी मिलेगी जो आए चलते हैं हम क्रॉम ब्रॉजर की तरफ तो ये देखिए मैंने Chrome browser को open कर लिया है Chrome browser को open करने के बाद यहां उपर में लिखेंगे kranamart.online यह देखिए मैंने लिख दिया है kranamart.online kranamart.online लिखने के बाद आपको यहां पे क्लिक करना है Actually often यह देखिया आप लोग यह दो मुंडा बना हुआ है इस यहां पे click करना है click कर दिया मैंने आप click करने के बाद यहां पे user ID डालेंगे देखिए यह यहां मेरा user ID password मैंने डालेंगे अब इसको login कर देंगे login पे click कर दिया अब देखिए left side में जो तीन लाइन बनी हुई है यहां से क्लिक करके हम उपसंस निकालते हैं इसे इसको स्क्रॉल करके उपर ले जाएंगे देखे यहां पर टोटल इंकम दिख रही है नेट इंकम दिख रही है ओटो पूल इंकम दिख रही है डिरेक्ट इंकम दिख रही है लेवल इंकम दिख यह सारा कुछ यह से देख सकते हैं और यहां से हम यह तीन लाइन जो लेफ्ट साइड है उस तीन लाइन पर क्लिक करते हैं देखे कितना ओप्संस आता है यहां प्रोडक्ट पर्चेश कर सकते हैं हों का इस है जन्रो जी क्लिक करेंगे तो इहां पे डायरेक्ट क्लिक कर्एंगे तो देखा देखिए देखते जाए आप लोग कितने डायक्ट है यह देखिए यह देखिए कुल मिला के 35 डायक्ट है जिससे के इसको लेट साइड स्क्रॉल करेंगे यहां पता चलाए जितना ग्रीन कलर में वह सभी सक्रिय होसमें लिखा हुआ है जो रेड कलर में आपको ये समझ में आ गया कि active कितना है लिए सब कैसे देखते हैं और direct के member को कैसे देखते हैं आप फिर से हम तिन लाइनप मैं किलिक करने के बाद आप फिर से जाएंगे यहां पर जेनोलोजी में और जेनोलोजी पर क्लिक करेंगे तो आपको जेनरेशन ट्री रैक्ट के नीचे एक जेनरेशन ट्री होता है उस पर क्लिक करेंगे आपको दिखेगा ओटो पूल आपकी किस परकार चल रही है और कितने लेवल में भी चल रही है आप लोग देख सकते हैं यह ये देखे हैं आप लोग आप लोग देख रहें है यह मेरा ओटो पूल का ट्री है ठीक है तो इस तरह से मेरे ओटो पूल भी जो है एक दो तीन चौथा लेवल में चल रहा है मेरा ओटो पूल ठीक है तो तीन लेवल भी हलांकि पूरा कम्प्लिट नहीं हुआ है लेकिन यह स्पॉंसर बेस ओटो फूल है तो इसलिए जो है मेरा चौथा लेवल भी चल रहा है और तीसरा लेवल भी कम्प्लिट हो रहा है ठीक है ना अब यहां पर फिर से तीन लाइन पर क्लिक करेंगे और हम ज जब से उपर आपको एक लिखें हुआ होगा रेफराल लिंक पीजिए बना अफ़िए हैं किताब जainen क कलिक करेंगे तो लिंक जो है वह कौपी हो जाता है कुलिक करने के बा Sultan youन्क काॉपी हो जाता है कि ये लिंक जो है कौकी हो गया original resting जाके जो हम इसको लख्यूनल को कर सकते हैं चैक्शय के अब एकर प्वाट्भ प्रप्सक्रश्ट करता हूं जिसान करता हूं यह देख यह मैंने जी स्प्रश्वत कर दिया देख और इनका यह जो है यह लिंक कोपी नहीं हो पाया तो मैं फिर से ट्रै करता हूँ एक बार यह बार फिर से मैं ट्रै कर लेता हूँ वहीं पर आके देखे आगे यहां पर यहां से जो आपको लिंक को कोपी करना है यहां पे देखिए copy options आ गया यहां पे copy पे क्लिक करेंगे यह copy हो गया ठीक है आप फिर से देखिए ऐसे क्लिक करके रखेंगे ऑसे क्लिक करके रखेंगे और इसको इधर से उधर करदेंगे यह copy हो गया ठीक है अब जो हम इस link को वहां पे जा के paste करदेंगे जिसे WhatsApp पर किसी को भेजना है तो यहां इसको नहीं किसी और को भेजना है किसी ग्रूब में हमनको भेजना है उस group को open करने जैसे इस घ्रu preferred को अगे पेर दिया और यहां पेस्ट कर दिया यहां आप लोग देख रहा है अब इसी लिंक पर कोई क्लिक करेगा तो क्या होगा इंच जो किसी क्या हो Speech करने के बाद यह आपको ब्रॉजर मिले जाएगा यहाँ पर आपका sponsor id और sponsor name भरा हुआ उसको करना क्या है जो join होंगे उसको यहाँ पर नाम भरना है यहाँ पर email id भरनी है यहाँ पर mobile number भरना है और उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड रखना चाहता है वह पासवर्ड उसको यहाँ करने यहां पर टिखा हुआ है लिखा हुआ है बलेक पर क्लिक करेंगे तो आपका रिगश्टेशन हो जाएगा ठिक है यह रेश्टेशन पर आपको आपका यूजर आईडी पासबर्ट दोनों दिखेगा उसका इसे आप साइड में जो volume का button down button होता है और power button दोनों को एक साथ दबाएंगे तो इसे आपका screen shot हो जाएगा यह देखिए हो गया ना screen shot इसी प्रकार आपका screen shot हो जाएगा ठीक है तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं किसी next video में तब तक के लिए जय हिंद बंदे वात्रम